नमस्कार स्वागत है आप सभी का डीडी नियूस में और आपके साथ मैं हूँ संद्या शर्मा बुलिटिन की शुरुवात करेंगे लेकिन उससे पहले आपको सीधे लिए चलते हैं करनाटक के चिक्का बल्लापूरा चहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जनसभा को संपोधित कर रहे हैं आप से आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ मैंने आप सभी को मेरा परिवार माना है आपके लिए दिन रात महनत करने में मैंने कोई कमी नहीं रखिये आपका सपना ही मोधी का संकल्प है पल पल आपके नाम पल पल देथ के नाम 24 by 7 for 2047 और इसलिए मैं सची नियत से सिरप योजनाई नहीं बनाता बलकी गारंटी भी देता हूँ लोक दंत्र व्यवस्ते यल्ली नावु माडिरुवा क्यलसगल रिपोर्ट कार्ड येन जोत जोते नल्ली निम्प आशिर्वादवन्न केडलों नानी लिगे बंदिद्धेने नानू निम्मन्ने नन्न परिवारा येंदु नम्मीद्धेने भाविसिद्धेने निम्मगागी नानू हगलू रात्री येनन दे दुडियुत्तेने निम्मा कनसुगले इमोधिय संकल्प वागिदे नन्न प्रतियोंदू कनकन दल्लू इदेश वीदे इदेश वासिकल आगिद्धारे आगागी नानू वल्ले नीयतिन योजगल अस्टेलला उत्तमा गयारंटिय जतनली बंदिद्देने साथ्यों हमारे देश के गरीब ने कभी उबीद भी नहीं की थी कि उसे फ्री राशन मिलेगा लेकिन ये गरीब का बेटा मोदी है जो किसी ने नहीं सोचा वो मैंने करके दिखाया आज चिक्कावलापूर के भी एट लेट से ज़्यादा लाभार्थियों को फ्री राशन मिलता है पूरा राशन मिलता है अब मोदी की गारंटी है कि आने वाले फाईवर तक ये ऐसे ही मिलता रहेगा नम्म देशोदा बडवरू येंदू नमगे उचिता पडितरा अंदरे फ्री रेशन सिखुबोदू उन्त योचने कुड़ा माडिर लिला आधर ये बड़वरा मनेय मगा मोदी इदनू साकार माड़ी तोर्सिता रहे येंदू यारू कुड़ा अनकोंडिर लिला आधर मोदी ये वरू साकार माड़ी तोर्सिता रहे साथियों, गरीब ने कभी फ्री ट्रिट्समेंट की कलपना भी नहीं की थी लेकिन टेन यर्स में करणा टका के लाखों परिवारों को फ्री ट्रिट्मेंट की गारंटी मिली है यहां चिक्का बलापुरम में भी फोर लेक्स से जादा आयुश्मान कार्ड बने हैं अम्मोहदी की गारंटी है कि हर परिवार में जो सेवन्टी यर्से बड़े सीनियर सेटीजन्द हैं उनको भी फाईव लैग रुपिय तक का फ्री ट्रिट्मेंट मिलेगा बंदुगडे यंदू सहा बडवरिगे आस्पत्र गड़ली उचीत सिखित्ते सिखुबोवदु उन्तकंत वंदु सैंड कल्पने कुड़ इरलीला आदरे अत्त्तु वर्षे गड़ली करना अटके द लक्षां तर कुटुम्बगलु उचित वाद चिकेच्चे येनना पड़दी तारे चिक्कडबलापुरा जिल्लेलु कूडा नालकु लक्षक्कु यच्चो आईश्मान काड़ गड़न्न वितरिसलागिदे इन्दू मोधी गारंटी निड़ती दारे अद येननरे यपत्त वर्षा मेरी दा हिरिये नागरी करिगे अईद लक्षा रूगड़ वरेगिना उचित चिकेच्चे येनना आस्पत्र गड़ली निड़ वाद गारंटी एनना मोधी एवरो निड़ताई दारे साथियों मोधी सरकार की योजनाओं के सबसे बड़े लाभारती SC, ST, OBC परिवार है पहली एकी सरकारों में ST, SC परिवारों को गंदगी में जुग्यों में रहना पड़ता था बिजली पानी तक की सुविदाएं तक नहीं मिलती थी उन्होंने भी सरकारों से सारी उमिदे छोड़ दी थी आपका ये भरोसा मोधी की गारंटी ने लोटाया है इस वज़र से पिछले 10 यर्थ में 25 करोर देश वाची गरीवे से बहार निकले है बंदुगले मोधी सरकारत योजनेगला अथी दोट्ट पलानिबविगलों वंदरे अदु SC, ST, OBC समुधायवागिदे OBC कुटुम्बगलागिदे नम सरकारक्को मदलू SC, ST कुटुम्बगलू कोलगेरिगलली गुडिसलुगलली वासिसुवंता परिष्टिती इत्तु नीरु विद्यु त्रीदिय मूलबूत सौकर्यगलू अवरिगे सिक्किरलिल्ला इकुटुम्बगलू सरकारत बग्ये बरवसे यन्ने भिट्टिदुओ अधरे मोधी गारंटी सिक्कनंत्र यल्ला सौलप्यगलनू मोधी सरकाराई कुटुम्ब के तलपुस्टकंत केल्सा माड़िदें साथियों, पिछले दस सालों में चिक्काबरापूर में 14,000 और कोलार में 20,000 पक्के घर मिल चुके अब मोधी ने 3 करोर और नए घर बनाने की गारंटी दी है जिनको अभी तक गर नहीं मिला है, उनको भी जरूर मिलेगा तो आपका सपना मोधी का संकल्प है और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ये बात कहते हुए कि 24 by 7, 2047 के लिए अभी आप सुन रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को चिकबल लपूर करनाटक से जो की जनसभा को संबोधित कर रहे थे और बता रहे थे किस तरह से दस सालों में केंद्र सरकार ने करनाटक के लिए काम किये हैं और किस तरह से इस देश को आगे लेचाने के लिए अगातार संकल्प को ले लेकर के आगे बढ़ रही है केंद्र सरकार उन्ने बताया कि अगर साफ नियत होती हैétais किस तरह से काम होते हैं वू आज प्रशित की है उसे पूरा किया जाएगा और आईए अब रुख कर लेते हैं अब तक की हेड्लाइन्स पर देश के प्रधान न्याय देश डिवाई चंद्रचूर ने तीन नए आपरादिक कानूनों को सराहा कहा नए कानून से आपरादिक न्याय प्रणाली में होगा अपुद्पूर्व बतलाव हाई कोर्ट्स को पत्र लिख कर उचित प्रशिक्षन सुनेश्चित करने को कहा 24 की चुनावती के लिए प्रधान मंत्री का धुआधार चुनाव प्रचार महराश्ट्र के नांदेड पर्मणी और करनाटक के चिकबल लापूर में कॉंग्रेस पर के जोर्दार हमले कहा वाईनाड में मुश्किल में है कॉंग्रेस शेहजादा जैसे हमें थी छोड़ा वैसे ही छोड़े के वाईनाड महराश्ट्र के इंटी सरकार ने दिखाई थी तुष्टी करन की मानसिक्ता चुनाफ प्रचार में सभी दलों ने जोंकी ताकत बिहार के भागलपूर में राहूल गांदी और तेजस्वी यादव की साचा जनसभाव प्रियंका गांदी वाडरा ने केरल में की जनसभाई चुनाफ के बीच कॉंग्रेस को जटके पर जटका वरिष्ट नीता तजिंदर सिंग बिट्टू ने थामा भाजपा का दामन कॉंग्रेस की कारिशेली को बताया फैसले की बज़ा पीएम मोदी के नितरत्व को सराहा पही मध्य प्रदेश में भी कई कॉंग्रेस नीता भाजपा में हुए शामेर हुबली में छात्रा की हत्या मामले में घिरी करनाटक की कॉंग्रेस सरकार बेंगलूरू में एबी वीपी ने राजु के ग्रे मंत्री के घर के बाहर किया प्रदर्शन भाजपा ने सिद्धा रमया पर लगाया लापरवाही का आरोप मुख्य मंत्री ने भाजपा के आरोपो को किया खारेश नमस्कार आप देख रहे हैं टीटी नियूज और आपके साथ मैं हूँ संद्या शर्मा ये खबरों को जानते हैं वस्तार से देश के प्रदार नियाधिश डिवाई चंद्रचूर ने तीन नए आपराधिक कानूनों की सराहना की है उन्होंने कहा कि नए कानून से आपराधिक नियाए प्रणाली में अभुत्पूर्व बतलाव होगा प्रदार नियाधिश ने हाई कोट्स को पत्र लिख कर उचित प्रशिक्षिन सुलेशित करने को भी कहा है एक जुलाई से लागू होने जा रहे इन नए कानूनों के बारे में जाग रूपता पैदा करने के लिए कानून और नियाए मंत्राले की ओर से आप राधिक नियाए प्रणाली के प्रशासन में प्रगत शील पत्पर भारत शीरशक से आयोजित सम्मेलन में CGI ने कहा कि नए कानूनों को प्रभावी बनाने के लिए इंफरस्ट्रक्शर में निवेश और पुलीस जजों वह वकीलों को प्रशुक्षन देने की जरूरत है की प्रविजिन्स अफ़ नियू क्रिमिल लॉओ वूद अप्रदूस अपॉसितिव इंपक्त इफ इस इन्वेस्मेंट्स आर में अस सून अस पॉसिबल जस्टिस चंद्रचूर ने कहा कि पुराने कानून की सबसे बड़ी खामी पिरित को अंदेखा किया जाना था BNSS में ट्रायल और फैसले के लिए टाइमलाइन तैं होना एक सुख़द बदलाव है CGI ने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में कुछ खामियों की बात भी कही उनका कहना है कि गंभीर और छोटे मोटे अपरादों को एक ही नजरिये से देखा जाता है नए कानून से इसमें भी बदलाव किया गया है Summary trial has been made mandatory for petty and less serious offenses The magisterial system has also been streamlined One of the problems of our criminal justice administration Is that we treat the serious and the petty almost on the same footing That has to change which it has changed under the new laws But the real challenge is about changing mindsets on our part to adapt to the new system इस मौके पर कानून मंतरी अरजुन्रा में गवाल ने कहा कि विकसित भारत की जो परिकलपना पियेम मोदी ने की है उसमें गुलामी का भाव अगर तेजी से हट रह है तो नरेंद्र मोदी जी के काल खंड में हट रहा है इसलिए मोदी जी कहते हैं यही समय है जही समय है भारत का अनमूल समय है और जब एक जुलाइश से ये तीनों कानून लागू होंगे तो भारत का ये समय और अनमूल बनने वाला है खानून मंत्री ने कहा कि अंग्रेजों के लाए कानून दंड देने के लिए थे मोदी जी नियाई के लिए कानून लाए हैं और आदमियों पे अपराद हो जाए तो का लेगे? तीन सो सीतर पीछे लेगे? हम आगे लाएं ध्यान अगनाई ये फरक है? उनके लिए नारी का समान बहुत पीछे लेगे तीन सो सीतर में और हम आगे लाएं ये भारतिय भाव की धारा है भारत के अटवनी जनरल आर वंकटा रमनी और सुलीसीटर जनरल तुशार महता ने भी संविलन को संबोधित किया भारतिय नयाय संगिता 2023, भारतिय नागरिक सुरक्षा संगिता 2023 और भारतिय साक्ष अधिनियम 2023 को भारतिय दंड संगिता 1860, दंड प्रक्रिया संगिता 1899 और भारतिय साक्ष अधिनियम 1872 की जगह लाया गया है एक जुलाई से होने जा रहे इन कानूनों में राज द्रुह जैसी धारा को खत्म किया गया है और महिलाओं और बच्चों के प्रती अपराद को लेकर खानून सख्त किये गए है डिजिटल साक्षों को स्विकार करने और मुकदमों के तैं समय में निप्टारे को भी नए कानूनों में शामिल किया गया है विकास सार्थिक रिपोर्ट डीडी निउज और इसके साथ ये बुलेटिन में फिलहाल रुकरें एक छोटे से ब्रेक के लिए चलत हासिर होंगे शुकला बता रहा था आपके बाउजी ने जायदत का कुछ इससर नौकर के नाम कर दिया अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा समर्कूल जो हर दिल करे कबूल लाखो की संख्या में श्रधालू पहचे अयोध्या परसो की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोध्या को गौरव लोटा है नहीं तो पहले टेंग, तूटे घाट, गंदगी, कोई फेसिलिटी नहीं और अब काशी देखो, केदारनाद देखो, जैन देखो, सोमनाद देखो, सभव्य, डिव्य और मोधी जी कहते हैं, ये तो बस प्रेलर है, आस्था का पड़्चम लेराता रहे ये है मोधी की गैरेंटी, इसलिए हमारा पहला वोट मोधी को, ये है हमारी भी गैरेंटी कमल का बटन दबाए, भाजपा को जिताए और प्रिक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागा थे, आईए समाचार में बढ़ते हैं आगे करनाटक में हुबली में एक चात्रा की हत्या के मामले ने तुल पकड़ लिया है पैंगलोरू में एबीवीपी के कारिकरताओं ने हुबली हत्याकान के पिडिता पर की गई टिपणी को लेकर करनाटक के ग्रेम मंतरी जी परमेश्वर के आवास के बाहर विरूत प्रदर्शन किया बाजपा इस मुद्दे को लेकर करनाटक की कॉंग्रेस सरकार को जम कर घेर रही है पाजपा का कहना है कि यह लव जिहाद से जुड़ा मामला है जबकि इस सीम इसे लव अफेर का मामला बताने का प्रयास कर रहे है बिजेपी के बाहास चेव विनोत तावडे ने करनाटक के हुबली में हुई घटना पर राज्जे सरकार पर निशाना साथा है उन्होंने राज्जे सरकार पर लापरवाही का आरोप लगाया या करनाटक सरकार हो जो कारवाही करना अवश्चक है वो करते वे नहीं दिख रही है हुबली में हुई हत्या पर केंद्रिय मंत्री और धारवार सीट से भाजपा उमीदवार प्रलाज जोशी ने राज्जे सरकार पर हमला बोला है उन्होंने कॉंग्रेस पर वोट बैंक की राजनीति का रोप लगाया अपने दुकान में तो हनमान चाली सा लगाया था उनके उपर केस किया है टर्रिस्ट को इन लोगों ने क्या कहाए ब्रजर्स पाकिस्तान जिंदाबाद नारा जो लगाया था उनको अरेश्ट जल्दी नहीं किया और इदर करनाटक के मुक्यमंदरी सिधारमयया ने कहा है कि हुबली की घटना लवजीहात का मामला नहीं है उन्होंने कहा कि अपराधी को गिरफतार कर लिया गया है और मामले की गंभीरता से जाच चल रही है सीम ने अपराधी को सजा दिलाने की बात कही उन्होंने भाजपा पर इस मामले को राजनितिक रंग देने का आरोप लगाया और अब बात करते हैं 24 की चुनाती की बाजपा के स्टार प्रचारक प्रधारमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज महराश्ट्र के नांदेर में चुनावी रैली को संबोधित किया उन्होंने केंद्र में तीसरी बार सरकार बनाने के लिए जनता का शिरवात मागा प्रधानमंच्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कॉंग्रेस के शेहजादे को वाइनाड में संकट दिख रहा है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस 26 अपरेल का इंतिजार कर रही है जब वाइनाड में चुनाफ होने के बाद उनके लिए एक और सुरक्षित सीट खोजी जा सके उन्होंने कहा कि जैसे इन्हें अमेठी छोड़ना पड़ा मान कर चलिए वे अब वाइनाड भी छोड़ेंगे पी-एम ने कहा कि कॉंग्रेस का परिवार आजादी के बाद पहली बार खुद कॉंग्रेस को ही वोट नहीं देगा किरल के मुख्यमंत्री ने जो साहजादे को सुनाई है मैं भी कभी ऐसी भाचा नहीं बोलता हूँ ऐसी भाचा बोली है उन्हें साथी को यह हाल है उनका अब जैसे इन्हों ने अमेटी से भागना पड़ा अमेटी छोड़ा अब मान के चलिए वो वाइनाड भी छोड़ेंगे आप कॉंग्रेस का परिवार आपको आश्त्रयों का आजादी के पहली बार सिति ऐसी बन रही है कि यह कॉंग्रेस का परिवार इस तुनाव में कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा फुद कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा ये हाल है इनका क्योंकि जहां वो रहते हैं वहां कॉंग्रेस का उम्मीद्वारी नहीं है प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने महराज़्टर के परबनी में जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि 2024 का चुनाफ केवल सरकार बनाने के लिए नहीं हो रहा है इस चुनाफ का लक्षे है भारत को विक्सित बनाना भारत को आत्म निर्फर बनाना उन्होंने जोरान कॉंग्रेस पर निशाना साधा और उसे ऐसी बेल बताया जो साथ रहने वाले को ही खत्म करतेती है उन्होंने कहा कि प्रदेश में जब तक इंडी अगाडी की सरकार रही तब तक यह एहसास कराया गया कि यहां निजामों की सरकार है आजादी के समय कॉंग्रेस ने देश का विभाजन करवा दिया आजादी के बाद कश्मीर की समस्या खड़ी कर दी कॉंग्रेस ने 370 के बाहा ने बाबा साब का सम्विदान कश्मीर में लागू नहीं होने दिया वहां के दली को इतने सालों तक अधिकारी नहीं मिलने दिये महराष्ट में इंडी अगाडी वालों ने जब तक सरकार चलाई इन्होंने लगने ही नहीं दिया कि निजामों का कबज़ा चला गया है रजाकारों की मानसिक्ता यहां आवी थी हाँ इन लोगों ने महराष्ट और मराठावार का विकार तो नहीं होने दिया लेकिन कॉंग्रेस और नकली शिवें जेना की पिछली सरकार याकूम मैनन की कबर सवामने में ब्यक्ता थी और इदर वरिष्ट बाच्पानेता अमिच्शा ने आज राजस्सान के कोटा में विजए संकल्प माहसमेलन में हिसा लिया इस मौके पर उन्होंने कहा कि इस बार के चुनाव में एक तरफ मोदी हैं जिन पर भरिष्टा चार का एक भी आरोप नहीं है वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस है जो उपर से नीचे तक भरिष्टा चार में लिप्त है एक और नरेंद्र मोदी जी है जो गरीब चाय बेचने वाले के घर में पैदा होकर 23-23 साल से मुख्यमंत्री और प्रदान मंत्री रिव के रूप में देश की सेवा कर रहे हैं इनका तजुरुबा है और दूसरी और दूसरी और राहुल बाबा है जो बीस बीस बार लॉंच किये मगर रॉकेट यान फेल ही कर जाता है भाई और बेनो एक और बारा लाग करोर के गपले गोटाल और भृस्टाचार करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है दूसरी और तेईस साल के केरियर में चार आने का भी जिस पर आरोप नहीं है ऐसे नरेंद्र मोधी है हिमाचल प्रदेश के हमीरपूर में केंद्रिय मंत्री अनुराग ठाकुन ने बिजेपी महिला मोर्चा कारिकरम में शुरकत की कारिक्रम में केंद्रिय मंत्री ने कहा कि प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी के मजबूत नित्रित्व में देश आगे बढ़ रहा है कॉंग्रिस नेतर राहूल कांधी ने बिहार के भागलपूर में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कॉंगरेस की जीत का दावा किया है उन्होंने कहा कि महालक्ष्मी यूजना के तर्द प्रतेक परिवार की महिला को घर घर्च के लिए कॉंगरेस की सरकार हर महिने 8,500 रुपए देगी कॉंग्रेस माहसिची प्रियंका गांधी प्रचार अभ्यान में शामिल हुने केरल में हैं उन्होंने कॉंग्रेस उमीद्वार के पक्ष में प्रचार करते हुए इक जन्सभा को संबोधित किया और इस मौके पर उढ़ा ने कहा कि देश ने हमें प्यार से रहना सिखाया है अवर कंट्री इंडिया गेवास लाइफ दिस कंट्री अवर माधर लैंड दिस कंट्री अट टीचेस अस हाव तो अवरकम अंगर विद लव और समाचारों में फिलाल वक्त चुलेक छोटे से ब्रेक का चल्थासिर होंगे शुकला बदा रहा था आपके बाउजी ने जायदत का कुछ इससा नौकर के नाम कर दिया अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा समर कूल जो हर दिल करे कबूल अपनी ही है अपने ने ही बनाई और अपने ही बोटो से बनी है वन्दे बाराथ किसने सोचा था हमारे ट्रेनों में रिवाल्विंग सीट्स विस्ता डोम्स होंगे एरपोर्ट जैसे एसकलेटर्स लाउंजिस फूट को ट्रेल्वे स्टेशन बनोंगे शहर शहर मेट्रो और अब तो बुलेट ट्रेन भी आ रही है और फिर भी पता है मोदी जी क्या कहते हैं कि ये तो बस ट्रेलर है लाइफ इजी बना दी मोदी जी ने और अब हम उनकी जीत इजी बनाएंगे वर्ल्ड ख्लास फेसिलिटीज की गारंटी मोदी की मोदी जी को वोट देने की गारंटी हमारी समचारों में आपका एक बार फिर से स्वागातिया ये खबरों में बढ़ते हैं आगे जमो कश्मीर में भी लोकसभा चुनाफ के लिए प्रचार भ्यान जोर पकड़ चुका है पीडीपी नेता महबुबा मुफ्ती ने अनंतनाग में रोड शो किया उन्हाने अपने पिता मुफ्ती मुफ्ती मुफ्त सईथ के इस इलाके के साथ पुराने रिष्टों का जिक्र किया और वोट मागे जम्म Кश्मीर में नैशनल कौन्फरेंस और कॉंग्रेस मिलकर चुनाफ लट रहे है नैशनल कौन्फरेंस के नेता और जम्म कश्मीर के पूर्फ मुफ्त मख्यम अंतरी उमर अब्दुला ने पुल्वामा में चुनाफ प्रचार में हिस सा लिया इस दोरान उन्होंने पीडीपी पर निशाना साथा पश्रिम बंगाल के मुकी मंत्री और त्रिनमूल कॉंग्रेस प्रमुक ममता बनर्ची ने आज माल्दा में एक सारवजनिक रैली में हिस्सा लिया इस दोरान वो इस्थानिय लोगों के साथ धोल बचाती नजर आई अंध्रप्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष वायस शर्मीला ने कडपा लोकसभा सीट से पार्टी के लोकसभा और मिद्वार के रूप में नमांकन भरा शर्मीला अंध्रप्रदेश और तेलंकाना की राजनीती का जाना माना चहरा है और इसके साथ ही 24 की चुनौती में फिलाल इतना ही हमेदी जे जाज़त उत्तर से तक्षुन तक पूर्व से पश्श्म तक देशोया दुनिया की खबर है तो परताल सरूरी है देखिए हमारे साथ अजिंडा भारत का इस वक्त सुमवार से शुक्रवार दो पहर तीन बजे सिर्फ टीडी नियूस पर